नमस्कार दोस्तों वीडियो देखने पर चैनल सब्सक्राइब कर जिए और घंटी देबल जिए Kareena Kapoor Khan made an appearance on the latest episode of Karan Johar's chat show alongside Priyanka Chopra. While the duo made many revelations, what caught the attention was Kareena's hint about Sara Ali Khan and Karthik Aryan's upcoming plans. The actress disclosed that Sara and Karthik make a good pair and are planning to do a movie together. She also added that together there will be a fusion of mass and class which always works. On the professional front, Kareena is busy shooting for her upcoming film Good News starring Akshay Kumar. Critics से लेकर दर्शकों तक सबसे काफी तारीफ मिल रही है. Film के दारनाथ और Simba में उन्हें फैस का भरपूर प्यार मिला. Sara आपने वॉलिवुद डेब्यू के पहले से लेकर अब तक आए दिन सुर्कियों में रहती है. Recently उनके हेडलाइन्स में आने की वज़े हैं उनकी और कार्तिक आरियन की एक वीडियो क्लेप. सैफ अलिखान और अमरिता सिंग की बेटी सारा सिर्फ फिल्मों से ही नहीं बल्कि अपने फ्रेंडली नेचर से भी लोगों के दिल में जगह बना चुकी है. करन जोहर के चैट शो में सारा ने सब के सामने कहा था कि उन्हें कार्तिक आरियान पर क्रश है और वहां उनके साथ कॉफी डेट पर जाना चाहती है. उनकी दोस्त अनन्या पांडेयर ने भी कहा था कि वहां भी कार्तिक के साथ कॉफी डेट पर जाना चाहेंगी. कुछ दिनों बाद पता चला कि कार्टिक ने सारा और अनन्या दोनों के साथ फिल्म में साइन की हैं कार्टिक अनन्या और भूमी पैडर ने कपके साथ पती, पत्नी और वो में नजर आएंगे वहीं सारा के ओपजिट वह इम्त्रियाज आली की लाव आज कल दो में दिखाई देंगे अब सोशल मीडिया पर एक विडियो वाईरल हो रहा है जिसे इम्त्रियाज आली की फिल्म लाव आज कल दो के सेट्स का बताया जा रहा है रिपुर्ट्स की माने तो विडियो में इम्थ्रियाज की फिल्म का रोमेंटिक सीन वाइरल हुआ है सीन में सारा और कार्तिक रोमेंटिक गाने पर डांस करते हैं फिर पैशनेट किस करते दिखाई देते हैं कार्तिक ने ब्लेक सूट और सारा ने वाइट ड्राइस पोहन रखी है। खबरों के मुताबिक कार्तिकार्यों यह बात बता चुके हैं कि वह सारा अली के साथ इंत्याज अली की एक फिल्म कर रहे हैं। फिल्म में रंदी फुडा भी एहम रोल में नजर आएंगे।